हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इतिहास academy में। और दोस्तों आज हम प्राचीन भारत के इतिहास का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है दोस्तों धार्मिक आंदोलन। आप अपने सिलेबस में दोस्तों महाजनपद काल वाला जो टॉपिक है उसके बाद देखोगे दोस्तों टॉपिक, तो हमारे टॉपिक जो मिलेगा वह उसमें लिखा हुआ है अशास्त्रीय पंथ। ठीक है, अशास्त्रीय पंथ के अंदर दोस्तों जैन धर्म है, बौद्ध धर्म है और आजीवक संप्रदायों का उदय, ये तीन टॉपिक उसमें दे रखे हैं। ठीक है दोस्तों, तो हम जो है दोस्तों अशास्त्रीय पंथ बोल दो या फिर धार्मिक आंदोलन बोल दो, एक ही बात है। ठीक है, मैंने फोल्डर भी दोस्तों दोनों नामों से बना दिया ताकि किसी बच्चे को ये ना लगे कि सर सीक्वेंस से नहीं चल रहे हैं। ठीक है, अशास्त्रीय पंथ नाम से भी बनाया है और धार्मिक आंदोलन नाम से भी बनाया है। ठीक है दोस्तों, चलिए ये हो गई एक बात। दोस्तों धार्मिक आंदोलनों को पढ़ने से पहले एक लेक्चर में ये वाली जो क्लास है इसमें मैं आपको बता रहा हूं कि धार्मिक आंदोलन के उदय के आखिरकार कारण क्या है। ठीक है, देखिए दोस्तों हम इतिहास में कार्यकरण संबंध पढ़ते हैं। कार्यकारण संबंध दोस्तों अगर आप हिस्टोग्राफी हमारी क्लास ले रहे हो दोस्तों तो उसमें मैंने कार्यकरण संबंध जो है टॉपिक करवाया है। तो उसमें दोस्तों मैंने आपको बताया है कि कोई ना कोई जो कार्य है वह किसी ना किसी कारण से होता है, यानी कि किसी भी कार्य के पीछे, कोई भी घटना के पीछे कोई ना कोई कारण जरूर निहित होता है। और ऐसी घटनाएं जिसके पीछे कोई कारण नहीं होता है, ठीक है, तो वो संयोग हो जाती है, उसको संयोग कह देते हैं। चलो ठीक है, संयोग से कोई बात हो गई है ना। तो दोस्तों लेकिन अब यहां पर हम जाने कि धार्मिक आंदोलन के उदय के क्या कारण थे, तो दोस्तों हम देखेंगे कि धार्मिक आंदोलन के उदय के कोई एक कारण जिम्मेदार नहीं, बहुत सारे कारण थे। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जहां एक तरफ दोस्तों मगध का उत्कर्ष हो रहा था, जहां एक तरफ महाजनपदों का उदय हम देख रहे हैं दोस्तों, वहीं दूसरी तरफ धार्मिक आंदोलन की शुरुआत भी हो रही है। मगध के उत्कर्ष के साथ साथ दोस्तों छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मध्य गंगा घाटी वाले क्षेत्र में दोस्तों धार्मिक आंदोलन का उदय होता है। चलिए अच्छी बात है गुरुजी। गुरुजी आपने पढ़ाया था कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के अंदर मध्य गंगा घाटी वाले क्षेत्र में लोहे का भी बहुत ज्यादा प्रयोग होता है, बिल्कुल डेफिनेटली होता है। तो क्या सर इस लोहे ने इन धार्मिक आंदोलनों के उदय में कुछ योगदान दिया क्या? बिल्कुल दिया। आखिर सर ये धातु, ये लोहा धार्मिक आंदोलन के उदय में किस प्रकार योगदान दे सकता है? बिल्कुल पढ़ेंगे दोस्तों, यही तो जानना है, यही तो डाउट क्लियर करने हैं दोस्तों। एक एक चीज बड़ी ही सरल और बड़ी ही सहज और बड़ी ही आसानी से मैं आपको समझाने वाला हूं, बिकॉज दोस्तों मेरा उद्देश्य यहाँ पर ज्ञान का महिमा मंडन करना बिल्कुल नहीं है। मेरा उद्देश्य है सरल, सहज और बिल्कुल हम कह सकते हैं कि देसी भाषा के अंदर आपके दिमाग में हर एक चीज घुसा दूं, बस। चलिए दोस्तों, आपने एक कहावत सुनी होगी कि जब जब इस पृथ्वी पर पाप बढ़ेगा तब तब दोस्तों जो है कोई ना कोई हीरो जो है उन पापों का नाश करने के लिए आएगा ही आएगा। ठीक है, तो दोस्तों आप ये देखिए कि 1000 ईसा पूर्व के आसपास उत्तर वैदिक काल शुरू हो जाता है, लोहे की शुरुआत भी हो जाती है, लोहे युगीन संस्कृतियों की शुरुआत भी मानी जाती है। और छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक जो है उत्तर वैदिक काल हमने पढ़ा था। तो उत्तर वैदिक काल में क्या वर्ण व्यवस्था जटिल हुआ था क्या? क्या जाति प्रथा के अंदर दोस्तों हम जो है कठोरता देखते हैं क्या?
क्या व्यक्ति को जन्म के आधार पर परखा जाने लगा, उसके कर्म को कम महत्व दिया गया, द्विजों को अधिकार दिए गए। द्विज क्या थे, पढ़ा था ना हमने, द्विज यानी कि जो तीन वर्ण है जिसके अंदर ब्राह्मण है, क्षत्रिय, वैश्य है, उन्हें अधिकार दिए गए, और जो चौथा वर्ण है शूद्र, उसके साथ बहुत ज्यादा भेदभाव किया गया। तो उत्तर वैदिक काल के अंदर समाज में बुराइयां व्याप्त थी क्या? बिल्कुल थी। उत्तर वैदिक काल के अंदर दोस्तों देखिए, ऋग्वैदिक काल के अंदर समाज में जो स्थिति है तुलनात्मक रूप से काफी अच्छी थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में सामाजिक स्थिति के अंदर तुलनात्मक रूप से गिरावट देखने को मिलती है, चाहे वह महिलाओं की स्थिति हो, चाहे वह समाज के अंदर यज्ञ कर्म कांड हो, है ना, बलि प्रथा, ठीक है, इस प्रकार के जो है दोस्तों बहुत सारी बुराइयां उत्तर वैदिक कालीन समाज में व्याप्त थी। अब दोस्तों जब बुराइयां व्याप्त थी तो कोई ना कोई व्यक्ति तो अपने मस्तिष्क का प्रयोग करेगा और उन बुराइयों के खिलाफ जो है खड़ा होगा। बिल्कुल दोस्तों, और इन्हीं बुराइयों के खिलाफ खड़े हुए महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध और अन्य समकालीन संप्रदायों के प्रणेता, जिसके अंदर दोस्तों हालांकि बहुत सारे संप्रदायों का उदय हुआ, जिसके अंदर महत्वपूर्ण रूप से गौतम बुद्ध, हम कह सकते हैं बौद्ध धर्म, और दोस्तों जैन धर्म ही जो है प्रमुख महत्वपूर्ण स्थान बना पाए, जिन्हें राजाओं ने राजाश्रय दिया। बौद्ध धर्म को जो है दोस्तों अशोक ने बहुत महत्व दिया था, जैन धर्म को भी बहुत दोस्तों बहुत सारे शासकों ने माना। चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय में जैन धर्म ही स्वीकार करता है और संलेखना विधि से मारा जाता है, है ना, अपने प्राणों को त्याग देता है संलेखना विधि से, अभी पढ़ाऊंगा आगे। तो कुल मिला के दोस्तों उत्तर वैदिक कालीन समाज के अंदर बहुत सारी बुराइयां व्याप्त हो गई थी। अब दोस्तों इन बुराइयों का अंत तो करना ही था, लेकिन यहां और एक प्रकार से हम ये भी देख सकते हैं कि ब्राह्मण विरोधी नीतियां, ब्राह्मण विरोधी नीतियों का भी उदय हुआ। बिकॉज दोस्तों ब्राह्मण पुरोहित यही जो है स्वयं को क्या मान रहे थे, स्वयं को जो है दोस्तों वेदों का महान ज्ञाता मान रहे थे, वैदिक शिक्षा का महान ज्ञाता मान रहे थे। हालांकि वेद अपौरुषेय है, वेदों को ईश्वरीय कृति, देवीय कृति माना गया है, लेकिन ब्राह्मण स्वयं को मानते थे कि वेद अपौरुषेय है बिल्कुल, लेकिन हम जो है उसके ज्ञाता हैं, ठीक है। इस वजह से ब्राह्मणों का विरोध भी होने लगा, ठीक है। दोस्तों सोचने की बात यह है कि धार्मिक आंदोलन की जो शुरुआत है, ये जो उदय है दोस्तों, इसमें क्षत्रियों ने योगदान दिया, यानी कि क्षत्रियों का बहुत बड़ा रोल था धार्मिक आंदोलन के उदय में। आखिरकार हमारे बुद्ध और हमारे महावीर स्वामी कौन थे? क्षत्रिय ही तो थे। बिल्कुल दोस्तों, तो धार्मिक आंदोलन का उदय दोस्तों क्षत्रियों से, क्षत्रियों ने दोस्तों इसमें महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चलिए दोस्तों, तो बहुत मजा आने वाला है आज के लेक्चर में और बहुत ही अच्छा लेक्चर है दोस्तों, एक एक बात जहन में बैठने वाली है। देखें आखिरकार किन किन बुराइयों की वजह से या फिर किन किन कारणों की वजह से धार्मिक आंदोलन का उदय हुआ, और हाँ लोहे ने किस प्रकार से जो है धार्मिक आंदोलन के उदय में योगदान दिया दोस्तों। ठीक है, कुछ लोगों को पता होगा, नहीं पता दोस्तों तो हम बात करेंगे। चलिए आइए दोस्तों शुरू करते हैं। आइए देखिए छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उत्तर भारत की दोस्तों जगह याद रखना, मध्य गंगा घाटी, मध्य गंगा घाटी क्षेत्र में वैदिक ब्राह्मण कर्मकांडों एवं दोषों के खिलाफ धार्मिक बौद्धिक आंदोलन की शुरुआत हुई। धार्मिक प्लस बौद्धिक भी दोस्तों, बौद्धिक भी है ना, ऐसा नहीं कि कुछ भी है ना, बौद्धिक भी। तो दोस्तों मध्य गंगा घाटी वाला क्षेत्र में ही क्यों दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको बताया था यह जो क्षेत्र है इसका जो भौगोलिक स्थिति है वह कुछ इस प्रकार की है, उपजाऊ क्षेत्र है। यहाँ पर दोस्तों लोहे का बहुत ज्यादा मात्रा में लोहा भी मिलता है दोस्तों हमें, है ना, लोहे के साक्ष्य भी मिलते जाते हैं, ठीक है दोस्तों। इस वजह से जो है दोस्तों लोहे का भी यहाँ उपयोग होने लगा, कृषि के लिए लोहे के फाल बनने लगे, कृषि कार्यों में दोस्तों हम कह सकते हैं तीव्रता आई, ठीक है। लोगों ने लोहे के हथियारों से, लोहे के फाल, ठीक है, या फिर लोहे के औजारों से दोस्तों जंगलों को काट दिया, जंगलों को साफ किया और रहने योग्य भूमि बनाई, जंगलों को साफ करके खेत बनाए, उनमें खेती करी, द्वितीय नगरीकरण की शुरुआत हुई, नगर बसने लगे। तो लोहे ने किस प्रकार से देखो योगदान दिया है, आइए देखिए जानते हैं। वास्तव में यह सदी बौद्धिक हलचल की सदी थी। देखिए दोस्तों इसी यह काल जो है ये कुछ ऐसा ही था, न सिर्फ भारत के लिए बल्कि पूरे विश्व के अंदर दोस्तों इस काल में यानी कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में बौद्धिक रूप से हलचल हो रही थी। पूरे विश्व की बात हम कर रहे हैं। भारत में तो जहां दोस्तों बौद्ध और महावीर स्वामी को देख ही रहे हैं, वहीं दोस्तों विश्व के अन्य देशों में भी इसी प्रकार के कुछ ना कुछ हमें उदाहरण देखने को मिलते हैं। जैसे कि वास्तव में यह सदी बौद्धिक हलचल की सदी थी। इसी समय में चीन में कन्फ्यूशियस है तथा लाओत्से है, ईरान में जरथुस्त्र है, यूनान में पाइथागोरस है एवं जूडिया या इजराइल में जेरेमिया जैसे धर्मों तथा धर्म प्रवर्तकों का भी आविर्भाव हुआ। तो जहां हिंदुस्तान में महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध, इन्होंने दोस्तों जागृति लाने का प्रयास किया, अहिंसा का संदेश दिया, ठीक है दोस्तों, वहीं दोस्तों पूरे विश्व में भी इस प्रकार की गतिविधियां छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास दोस्तों जोर पकड़ रही थी। चलिए आइए दोस्तों आगे देखते हैं। रामशरण शर्मा बोल दो या दोस्तों बोल दो आर एस शर्मा, एक ही बात है, ठीक है। R S Sharma, R S Sharma ने ईसा पूर्व छठी शताब्दी को नगरीय क्रांति का काल कहा है दोस्तों, ठीक है। ये द्वितीय नगरीय क्रांति है दोस्तों, द्वितीय नगरीय क्रांति। प्रथम दोस्तों हड़प्पा, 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 द्वितीय नगरीय क्रांति यानी महाजनपद काल बोल दो, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल, मध्य गंगा घाटी के अंदर दोस्तों बहुत से नगर बसने लगे। और गोविंद चंद्र पांडे, जीसी पांडे बोल दो इनको, जीसी पांडे आ जाए एग्जाम में, एक ही बात है। गोविंद चंद्र पांडे ने इस काल को अभिसंबोधि युग, बिल्कुल दोस्तों अभिसंबोधि युग कहा, बिल्कुल दोस्तों बौद्धिक बौद्धिक आंदोलन एक प्रकार से हम कह सकते हैं, अभिसंबोधि युग कहा है। भारत में इस समय अनेक संप्रदाय अस्तित्व में आए जिनमें केवल बौद्ध धर्म और जैन धर्म ही अधिक प्रसिद्ध हो हुए। लोगों के बीच में ये दो धर्म ही अधिक लोकप्रिय हुए। इसके भी दोस्तों कारण थे, जैसे कि बौद्ध धर्म है और जैन धर्म है, ठीक है, यही क्यों प्रसिद्ध हुई, इसके भी कुछ कारण है दोस्तों। और फिर जैन और बौद्ध धर्म में भी ज्यादातर जो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो <coughs> देखिए इन दोनों के प्रसिद्ध होने का मुख्य कारण क्या है? क्योंकि दोस्तों अलग अलग राजाओं ने इन्हें प्रश्रय दिया। बड़े बड़े राजाओं ने दोस्तों जैन धर्म और बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में योगदान किया। इस वजह से दोस्तों ये जो दो धर्म है ये काफी ज्यादा पल्लवित हुए। आपको मैं एक चीज बताता हूँ, देखो बहुत काम की बात है। देखिए दोस्तों अगर हम बौद्ध धर्म की बात करें, अगर हम जैन धर्म की बात करें, देखिए बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार बहुत ज्यादा हुआ। अगर हम जैन धर्म की तुलना में देखें तो दोस्तों बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार, आप भी इस बात को मानते हैं। देखिए दोस्तों ये समझ समझने की बात है, सुनिए ये बात कहाँ पढ़ी थी मैंने, आई थिंक तो एनसीईआरटी में पढ़ी होगी ग्यारहवीं कक्षा वाली में, है ना, वहां थी, पता नहीं, चलिए जहां भी थी आपको ही बता रहा हूँ। देखिए इन दोनों धर्मों में देखिए एक चीज देखिए आपकी, ये दोनों धर्म दोस्तों हम कहते हैं कि दोनों धर्मों का उदय हुआ छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास, ठीक है। दोनों धर्मों में से भी अगर हम देखें तो बौद्ध धर्म को बहुत ज्यादा राजाओं ने प्रमोट किया। सबसे बड़ा उदाहरण तो अशोक को, ठीक है। अशोक ने तो न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि हिंदुस्तान से बाहर, हिंदुस्तान से बाहर भी जो है बौद्ध धर्म को प्रमोट किया। स्वयं अपने पुत्र और पुत्री महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका में भेजा, ठीक है। और भी दोस्तों बहुत सारे जो है धर्म महामात्रों की नियुक्ति की, जिन्होंने दोस्तों धर्म प्रचारकों की नियुक्ति की, जिन्होंने धर्म का प्रचार किया। इवन हम कह रहे हैं कि हिंदुस्तान से भारत की जो संस्कृति बाहर गई है ना, जो बृहत्तर भारत का निर्माण हुआ। बृहत्तर भारत क्या होता है? बृहत्तर भारत यानी कि दोस्तों भारत के आसपास वाले वो क्षेत्र जहां पर भारतीय संस्कृति का विकास हुआ, जहां पर भारतीय संस्कृति फली फूली, ठीक है, जहां पर भारतीयों ने अपने उपनिवेश बनाए, वो बृहत्तर भारत है, ठीक है। तो ऐसा माना जाता है कि भारत की संस्कृति भारत से बाहर गई तो वह भी एक प्रकार से धर्म के रूप में गई, बौद्ध धर्म का बहुत ज्यादा रोल था उसमें, ठीक है। अशोक ने भारत से बाहर भी दोस्तों जो है लोगों को भेजा था प्रचार प्रसार के लिए, ठीक है। तो किस चीज के प्रचार प्रसार के लिए? बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए भेजा था। बिल्कुल मान रहे हो इस बात को। तो भारत की संस्कृति भारत से बाहर गई तो वह दोस्तों धार्मिक रूप से हम देख रहे हैं यहाँ पर बौद्ध धर्म के का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल था, ठीक है। दोस्तों बौद्ध धर्म और जैन धर्म में मैं आपको ये बता रहा था कि देखिए बौद्ध धर्म बहुत ज्यादा फैला, जैन धर्म भी फैला, ऐसा नहीं, जैन धर्म को भी बहुत सारे राजाओं ने दोस्तों आश्रय दिया, लेकिन दोस्तों हम तुलनात्मक अध्ययन करें तो बौद्ध धर्म बहुत ज्यादा फैला, ठीक है। लेकिन देखिए दोस्तों बौद्ध धर्म फैला खूब था, राजाओं ने प्रश्रय दिया, ठीक है, अशोक जैसे महान शासकों ने इन्हें आश्रय दिया, बौद्ध धर्म को जो है दोस्तों हम कह सकते हैं महत्व दिया। लेकिन बौद्ध धर्म जहां जहां फैला, ठीक है, लेकिन हर जगह अपना अस्तित्व कायम नहीं कर सका। यही जैन धर्म, जैन धर्म दोस्तों अपना जो अस्तित्व है वह कायम करने में सक्षम हुआ। जैन धर्म जहां जहां फैला वहां वहां दोस्तों जैन धर्म ने अपना अस्तित्व कायम रखा।
बौद्ध धर्म भी बहुत जगह फैला, लेकिन बौद्ध धर्म हर जगह अपना अस्तित्व कायम नहीं रख सका। आज दोस्तों अगर आप देखते हैं तो बौद्ध बहुत कम मिलते हैं, जैन, जैनी तो अपने को मिल ही जाएंगे, है ना, आपको जैन मिल जाएंगे। आप अपनी कक्षा के अंदर दोस्तों आपको कोई ना कोई जैन मिल जाएगा, ठीक है। इवन हम भी कहीं कोचिंग में पढ़ाते तो वहां एक मैडम भी जैन थे, है ना, कहीं कहीं बाहर पढ़े तो वहां एक दो स्टूडेंट जैन थे, यानी कि मिल जाते हैं जैन, आप खुद सोच के देखिए। लेकिन बौद्ध थोड़ा मुश्किल मिलना है, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं है, है, ठीक है, लेकिन हम देखें कि बौद्ध धर्म का तो इतना ज्यादा प्रचार प्रसार हुआ था, फिर भी दोस्तों बौद्ध धर्म जहां जहां फैला वहां वहां अपने अस्तित्व को बचा नहीं पाया, ठीक है। जैन धर्म दोस्तों जहां जहां फैला वहां अपने अस्तित्व को बचाने में सक्षम रहा। हम कह सकते हैं कि आज इसका सबसे बड़ा उदाहरण यही है कि आप अपनी कक्षा में देख लो, आप अपने आसपास के माहौल में देख लो, आप 100 बच्चे 200 बच्चे जो जुड़े हुए हैं इस कोर्स से, मैं ये मानता हूं कि भाई आप में से कोई ना कोई किसी ना किसी का कोई ना कोई जानकार जैन हो जाए, मिल जाएगा आपको। लेकिन दोस्तों बौद्ध हो सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा, हो सकता है, बट बहुत मुश्किल है, सबका नहीं, कोई दो चार लोगों के कोई बौद्ध जानकार होगा, नहीं तो दोस्तों नहीं मिलते हैं, है ना। लेकिन जैन मिल जाते हैं। जो हमारा बनिया वर्ग है, व्यापारी वर्ग है, मुख्य दोस्तों वह जैन धर्म धारण कर लेते हैं, ठीक है। अक्सर जो है बनिया वर्ग के लोगों ने ही जैन धर्म को महत्व दिया, ठीक है, उन्होंने जैन धर्म अपनाया, इसका भी एक कारण है। और क्वेश्चन आया था पंजाब असिस्टेंट प्रोफेसर में, बताऊंगा आपको आगे, इसका कुछ आएगा टॉपिक। तो बस यही चीज है, मैं आपको यही बता रहा हूं कि भारत में इस समय अनेक संप्रदाय दोस्तों आए थे। स्वयं पुस्तक में भी लिखा है कि बौद्ध धर्म जैन धर्म में यही है कि बौद्ध धर्म जहां जहां फैला वहां वहां अस्तित्व कायम नहीं कर सका। जैन धर्म आज भी अपना वर्तमान अस्तित्व बनाए रखा है, आज भी जैन जैनी जो है दोस्तों बहुत सारे हमें मिल जाएंगे, ठीक है। हमें आज भी बौद्ध मठ मिल जाते हैं, बौद्ध जो है दोस्तों स्थापत्य के नमूने मिल जाते हैं, लेकिन बौद्ध बहुत कम मिलते हैं ना, बौद्ध लोग जो है व्यक्ति जो है बहुत कम मिलते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये दो धर्म जो है महत्वपूर्ण। अब आइए आगे बात करते हैं, यानी कि धार्मिक आंदोलन के उदय के कारण दोस्तों पहला ही कारण है लोहे की भूमिका। आइए, लोहे की भूमिका किस प्रकार दोस्तों धार्मिक कारणों के उदय के पीछे एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती, किस प्रकार से लोहे की भूमिका। देखिए दोस्तों, आप सभी को मालूम है उत्तर वैदिक काल में लोहे के साक्ष्य मिलने शुरू होते हैं। हालांकि आहड़ के अंदर लोहा बहुत पहले मिल जाता है, लेकिन दोस्तों ज्यादातर जो लोह युगीन संस्कृतियां हैं उनका उदय का काल जो है उत्तर वैदिक काल 1000 साल ईसा पूर्व माना जाता है। तो लगभग 1000 ईसा पूर्व में मध्य गंगा घाटी क्षेत्र में लोहे का प्रयोग आरंभ हुआ। लोहे के फाल एवं कुल्हाड़ी बनने से कृषि भूमि का विस्तार हुआ। लोगों ने जो है जंगलों को काटना शुरू किया, भूमि कृषि भूमि बनाई, खेत बनाने शुरू किए, ठीक है। लोहे के फाल का दोस्तों उल्लेख मिल जाता है बहुत सारी जगह पर, है ना, जो कि कृषि के काम में आते थे। अब देखिए फिर क्या हुआ, अब उत्पादन के लिए पशुओं की आवश्यकता में वृद्धि हुई। अब दोस्तों जब लोहे के कुल्हाड़ियों से, लोहे के फाल से कृषि कार्य किया जाने लगा, जंगलों को साफ कर दिया, खेत बना दिए, कृषि कार्य किया जाने लगा, तो दोस्तों अब यह कृषि कार्य किया जाने लगा तो इसमें एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि उत्पादन किया जाएगा, यानी कि फसलों को उगाया जाएगा। अब दोस्तों फसलों को उगाने के लिए, हल को खींचने के लिए पशुओं की आवश्यकता है, बैल की आवश्यकता है, ठीक है, तो पशुओं की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन उत्तर वैदिक काल के अंदर दोस्तों पशु बलि का प्रचलन था। उत्तर वैदिक काल में दोस्तों यज्ञों में बलि दी जा रही थी। उत्पादन वर्ग जो था उसे ये चीज अच्छी नहीं लगी, उसने इस बलि की निंदा करी। उसने बोला नहीं, पशुओं की आवश्यकता है हमें, पशुओं की आवश्यकता है हमें खेतों के अंदर हल चलाने में, खेतों में हल जोतने में, कृषि के अंदर पशु काम में आएंगे, आप इसकी बलि मत दो। पशु बलि की निंदा शुरू हो गई, ठीक है। और दोस्तों यहाँ विपरीत विचारधाराओं के मध्य टकराव शुरू हो गया। आइए देखिए, समझते हैं। अब उत्पादन के लिए पशुओं की आवश्यकता में वृद्धि हुई, लेकिन इस समय वैदिक कर्मकांडों में पशु बलि दी जा रही थी, पशु बलि दी जा रही है, ठीक है। आइए आगे देखिए। इस प्रकार उत्पादन से जुड़े वर्ग में पशु बलि की निंदा होने लगी, यानी जो खेती कर रहा है, उत्पादन कर रहा है, उत्पादन से जुड़े वर्ग के अंदर जो है पशु बलि की दोस्तों निंदा होनी शुरू हो जाती है। इसी समय क्षत्रिय वर्ग में गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी का उदय हुआ तथा इनके द्वारा वैदिक कर्मकांडों एवं उनमें दी जा रही पशु बलि की निंदा की गई। दोस्तों एक बौद्ध साहित्य है, बौद्ध ग्रंथ है सुतनिपात। सुतनिपात में दोस्तों पशुओं को अन्नदा, वनदा और सुखदा कहा गया, यानी कि पशुओं के महत्व पर प्रकाश डाला गया सुतनिपात के अंदर, ठीक है। सुतनिपात में पशुओं को अन्नदा, वनदा और सुखदा कहा गया है, ठीक है, अन्न, वन, सुख, ठीक है, महत्व पर प्रकाश डाला गया है। इसको मिटा देता हूं, ऐसे करते हैं। तो यह प्रमाण है कि पशुओं को महत्व दिया जाने लगा। इस प्रकार उत्पादन से जुड़े वर्ग ने इन्हें समर्थन प्रदान किया। किन्हें समर्थन प्रदान किया? इन धर्मों को समर्थन प्रदान किया। चलिए ये हुई बात। अब दोस्तों थोड़ा सा आपसे मैं एक क्वेश्चन डिस्कस करता हूं, ठीक है। प्रश्न ये है कि दोस्तों, हाँ प्रश्न आया था, पंजाब का असिस्टेंट प्रोफेसर लगा था, 2021 के नवंबर में आयोजित हुआ था, 20 नवंबर तारीख थी दोस्तों। बड़ा ही सरल पेपर था, रद्द हो गया, ठीक है। <laughs> 20 साल बाद कोई पेपर लगा था पंजाब में, वो रद्द हो गया था, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो देखिए बात यह है कि प्रश्न कुछ इस प्रकार था कि उसमें असत्य कथन पहचानना था, और उसमें यह था कि जैन धर्म में, जैन धर्म में जो किसानों ने जो है जैन धर्म को बहुत ज्यादा जो है क्या किया, एडोप्ट किया। तो दोस्तों यही कथन क्या है, गलत था। देखिए यहां हम बोल रहे हैं कि इस प्रकार उत्पादन से जुड़े वर्ग ने इन्हें समर्थन दिया, लेकिन दोस्तों देखिए जैन धर्म जो है वो अहिंसा पर बहुत ज्यादा बल देता है। जैन धर्म के अनुसार तो अगर हम, मैं बात भी कर रहा हूं तो वायु, मेरी इस श्वास, इस वायु से भी अगर कोई अदृश्य कोई दोस्तों कोई, कोई कीट वगैरह कुछ भी है जो मेरी नंगी आंखों से मुझे दिखाई नहीं देगा, उसका नुकसान हो सकता है। इसलिए आपने देखा अक्सर वो मुंह पर कुछ, हम मास्क, मास्क तो अभी हम कोरोना में लगाने लगे, लेकिन जो जैन धर्म के अनुयायी है वो अपने भाषण देते समय आपने देखा व्हाइट कलर का एक पट्टी यहाँ मास्क लगा के रखते हैं वो हमेशा, बिकॉज वो बोलते हैं तो वो नहीं चाहते हमारी इस बोलने से भी कोई अदृश्य, कोई कीट कूट, कोई छोटा मोटा जो अदृश्य होगा हमारी आंखों से नहीं दिखेगा, वो ना मर जाए। वो बोलते हैं भाई लघु शंका करते समय भी कोई कीट वगैरह नहीं मरना चाहिए, यानी कि हम जब लघु शंका करते हैं, संस्कृत में लघु शंका बोल दो और वैसे बोल दो, हम जब टॉयलेट करते हैं दोस्तों तो उस टॉयलेट से भी जो है कोई नहीं मरना चाहिए। भाई हम तो कहीं भी रात को मान लीजिए बस में, बस में ट्रेवल कर रहे हैं तो बस पांच दस मिनट आधा घंटा खड़ा होती है कहीं खाना के लिए, तो हम तो दोस्तों कहीं भी चले जाते हैं, चलो ठीक है अंधेरे में हमें पता ही नहीं कौन मर रहा है, किसके प्राण निकल रहे हैं ना, हम तो लघु शंका कर देते हैं ना। लेकिन दोस्तों उससे कोई ना कोई दोस्तों इस मिट्टी के अंदर कोई छोटा मोटा कीट वगैरह, कोई जानवर, कोई छोटा मोटा कीड़ा वगैरह कोई मर सकता है, उसके प्राण जा सकते हैं। अपने लिए तो दोस्तों क्या है, ठीक है, अपने तो हो गई फ्री, उसके तो गए प्राण। तो दोस्तों जैन धर्म ने तो बहुत ज्यादा महत्व दिया है, अहिंसा पर तो बहुत ज्यादा बल दिया है। अब दोस्तों अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि आप लघु शंका करते समय भी किसी कीट को नहीं मार सकते, आप बोलते समय अपने श्वास से भी नहीं मार सकते, तो किसान व्यक्ति जो है वो खेती करेगा, डेफिनेटली करेगा, खेती तो करेगा, खेती करेगा दोस्तों फावड़ा चलाना पड़ेगा जमीन के अंदर, तो दोस्तों हल चलाना पड़ेगा। हल चलाएगा तो जमीन में बहुत सारे छोटे-छोटे कीटाणु वगैरह छोटे-छोटे होते हैं दोस्तों, जो भूमि में मिट्टी की उर्वरकता को बढ़ाने में, जैसे केचुआ वगैरह, ऐसे बहुत सारे जानवर होते हैं, तो दोस्तों वो मरते भी हैं। तो दोस्तों फिर जैन धर्म का नियम कहाँ फॉलो हुआ? अहिंसा वाला नियम कहाँ फॉलो हुआ? हिंसा हो रही है। तो किसानों ने बोला कि भाई इस प्रकार की अहिंसा तो दोस्तों, किसानों ने बोला इस प्रकार से तो हम कैसे रहें, खेती तो हमें करनी ही है, खेती नहीं करेंगे तो कैसे होगा, और खेती करेंगे तो आप बोल रहे हो कि हिंसा होएगी। तो दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना कि जैन जो धर्म है, जैन जो धर्म है दोस्तों, जैन धर्म को, जैन जो धर्म है, इस धर्म को किसानों ने कम महत्व दिया। किसानों बोल दो या कृषक वर्ग बोल दो, कृषक वर्ग, कृषक वर्ग बोल दो, कृषक वर्ग ने कम महत्व, कम महत्व, कम महत्व या ना के बराबर महत्व दिया, बल जबकि, जबकि व्यापारी वर्ग या हम कैसे बनिया बोल दो आज की भाषा में, बनिया वर्ग ने अधिक अपनाया, अधिक अपनाया। बस यही प्रश्न था, यही प्रश्न था कि भाई इसमें थोड़ा उल्टा कर रखा था उसमें कि भाई किसानों ने जो है जैन धर्म को अधिक अपनाया, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद रखना नहीं, किसानों ने जैन धर्म को, अब व्यापारी के लिए क्या है, व्यापारी को खेती थोड़ी करनी है, व्यापारी क्या करेगा, व्यापारी क्या करेगा, किसान जो है वह फसल का उत्पादन करेगा खेत के अंदर, उसके बाद में जो तैयार फसल है काट के उसके बाद में उसको अनाज के रूप में जो भी है बोरी वगैरह भर के उसके बाद में व्यापारी को दे देगा। अब व्यापारी को तो जो मिला है उसको बेचना है, पाप तो किसान से हुआ ना भाई, खेती किसान ने करी, जमीन में फावड़ा उसने चलाया, हल उसने चलाया, कीट पतंगे जो भी मरे तो किसान से मरे, व्यापारी से थोड़ी मरे, व्यापारी को तो सामान बेचना है, ठीक है। तो व्यापारी ने बोला भाई हम अहिंसा का पालन कर लेंगे, जैन धर्म को व्यापारियों ने ज्यादा अपनाया। और आज भी आप देखिए, आज भी बहुत सारे लोग जो है वो जैन हो जाते हैं, यानी बनिया वर्ग के अंदर व्यापारी वर्ग के जो बहुत सारे लोग जो है दोस्तों जैन हो जाते हैं, वो बाद में जैन धर्म भी स्वीकार कर लेते हैं, जैन हो जाते हैं, ठीक है। ये चीज उनमें है अभी भी, वर्तमान में भी दोस्तों प्रचलन है, जैन हो जाते हैं। हमारे स्वयं के खुद बहुत सारे जानकार ऐसे हैं दोस्तों बनिया वर्ग से जो बिलोंग करते हैं और जैन हुए हैं वो, ठीक है। तो ये बात आप जानते हैं। इस प्रकार उत्पादन से जुड़े वर्ग ने इन्हें समर्थन दिया और उत्पादन से जो व्यापारी है, जो बनिया वर्ग है, उन्होंने जैन धर्म को ज्यादा समर्थन दिया, ठीक है, बिकॉज ऑफ अहिंसा। चलिए, किसानों से तो हिंसा होगी इस प्रकार से तो, क्योंकि ये तो बहुत छोटी से छोटी दोस्तों, छोटी भी हिंसा दोस्तों जैन धर्म में अलाउ नहीं है, हल्की सी भी हिंसा अलाउ नहीं है। अब इस हिसाब से आप सोच के देखिए कि आप दिन में फिर कितनी हिंसा करते होंगे।
आप दिन में दस लोगों से बात करते होंगे, दस जगह जाते होंगे अपने पैरों से, ठीक है, अपने बात करने से, हवा से, अपने हाथों से, ठीक है। कितने लोगों को जो है आप, कितने लोगों को तो नहीं दोस्तों, खैर कितने छोटे मोटे इनके पतंगे आपसे मरते होंगे। तो इस प्रकार का तो दोस्तों फिर किसानों ने बोला भाई ऐसा तो हम नियम पालन नहीं कर पाएंगे। आगे देखिए, लोहे के प्रयोग के कारण सैन्य साजो सामान तथा अस्त्र शस्त्र निर्माण में क्रांतिकारी परिवर्तन आया। इससे शस्त्रधारी क्षत्रिय वर्ग पहले की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली हुआ तथा कृषि व व्यापार में बढ़ोतरी से उन्हें अधिक बलि, बलि यानी दोस्तों राजस्व से है, है ना, बलि यानी राजस्व है। एक बलि वो वैसे बलि होती है पशुओं की बलि, ये राजस्व है, ठीक है, प्राप्त हुआ। तो कहने का मतलब है लोहे के फाल से कृषि में वृद्धि हुई, लोहे की वजह से दोस्तों शस्त्रों वगैरह में वृद्धि हुई, क्षत्रिय वर्ग मजबूत हुआ, तो कृषि में वृद्धि हुई तो हमें जो है अच्छा राजस्व मिलने लगा, ठीक है, आर्थिक स्थिति सुधरने लगी, नगरीकरण का विकास हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीजें दोस्तों लोहे की वजह से ही संभव हो पाई। दूसरा कारण दोस्तों धार्मिक आंदोलन के उदय का दूसरा कारण है ब्राह्मण क्षत्रिय प्रतिस्पर्धा। अब ब्राह्मण क्षत्रिय प्रतिस्पर्धा में देखिए दोस्तों, शतपथ ब्राह्मण में क्षत्रिय को ब्राह्मण से श्रेष्ठ बताया गया है। शतपथ ब्राह्मण जो ग्रंथ है, है ना, शतपथ ब्राह्मण जो ग्रंथ है दोस्तों, उसमें ब्राह्मण को जो है, सॉरी क्षत्रिय को जो है वह ब्राह्मण से श्रेष्ठ बताया गया कि क्षत्रिय जो है वह ब्राह्मण से क्या है, श्रेष्ठ है। महात्मा बुद्ध क्या बोलते हैं कि शील एवं प्रज्ञा युक्त मनुष्य ही ब्राह्मण है, जिसके अंदर ये गुण होंगे वही ब्राह्मण है, बाकी कोई ब्राह्मण होते हुए भी फिर ब्राह्मण नहीं है। स्वयं महावीर स्वामी बोलते हैं जो अग्नि से तपकर शुद्ध किए गए सोने की भांति पाप मल से रहित तथा राग द्वेष एवं भय से मुक्त है वही ब्राह्मण है, ठीक है। तो नवीन धर्मों जैन व बौद्ध की स्थापना तथा प्रचार में क्षत्रिय ब्राह्मण क्षत्रिय प्रतिस्पर्धा ने काफी योगदान दिया। बौद्ध ग्रंथों में क्षत्रियों की सामाजिक प्रतिष्ठा ब्राह्मणों से अधिक बताई गई है, है ना। बौद्ध ग्रंथों में क्षत्रियों की सामाजिक प्रतिष्ठा ब्राह्मणों से अधिक बताई गई है। आगे मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, ऐसे बहुत से ग्रंथ हैं जिसमें बताया गया है कि जो दस वर्षीय क्षत्रिय है वो सौ वर्षीय ब्राह्मण से श्रेष्ठ है। कहीं बताया गया कि जो दस वर्षीय ब्राह्मण है वो सौ वर्षीय क्षत्रिय से श्रेष्ठ है ना। ऐसे तुलना की गई है, अभी आगे ग्रंथ आएंगे उन्हें बताऊंगा आगे जैसे जैसे लेक्चर हम पढ़ेंगे, है ना। ठीक है दोस्तों, ये बात आप याद रखना। तो इस प्रकार से दोनों के मध्य प्रतिस्पर्धा शुरू होगी। रक्त शुद्धता के लिए क्षत्रियों में विशेष गर्व का वर्णन दिग्निकाय के अम्बष्ट सूत्र में मिलता है दोस्तों। क्षत्रिय जो है अपनी रक्त शुद्धता में विश्वास करने लगे कि भाई हम जो है विवाह वगैरह हमारे ही कुल में संपन्न करेंगे। तो देखिए अम्बष्ट सूत्र, ठीक है, रक्त की शुद्धता के लिए यह जाने लगे। तो इसमें दिग्निकाय के या दीर्घ निकाय भी नाम मिलता है कहीं कहीं कि अम्बष्ट सूत्र में जो है दोस्तों ऐसी जानकारी हमें मिलती। तो कुल मिला के ब्राह्मण और क्षत्रियों के मध्य प्रतिस्पर्धा हुई, जिसमें दोस्तों क्षत्रियों ने ही इस धार्मिक आंदोलन को जो है क्या किया, धार्मिक आंदोलन को बढ़ावा दिया। बिकॉज दोस्तों ब्राह्मणों को तो, पुजारियों को तो, पुरोहित वर्ग को तो हम कह सकते हैं कि यज्ञ कर्म कांड के अंदर ही फायदा था। यज्ञ कर्म, यज्ञ जो है दोस्तों बहुत ज्यादा खर्चीले हो गए थे, ठीक है, बहुत ज्यादा जटिल हो गए थे, ठीक है। ब्राह्मणों की, ब्राह्मणों को तो उससे फायदा था कि हाँ चलो ठीक है हम यज्ञ करवा रहे हैं, ठीक है, खर्चीले हो गए हैं, उनका भी एक प्रकार का सोर्स था वह, ठीक है। लेकिन यहाँ फिर क्षत्रियों ने जो जैसे कि गौतम बुद्ध हुए और महावीर स्वामी हुए, इन्होंने फिर जो है उसके खिलाफ एक्शन लिया, ब्राह्मण विरोधी नीतियां अपनाई। फिर बाद में उनके द्वारा किए गए कार्य, यज्ञ कर्म कांड, ठीक है, जो हम कह सकते हैं धार्मिक आडंबर, इन सबका दोस्तों उन्होंने क्या किया, फिर विरोध किया। चलिए आइए आगे देखिए। इसके अलावा आर्य अनार्य विचारधाराओं का भी संघर्ष चला। भाई उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, ठीक है, जहां जहां आर्य संस्कृति फैली वहां वहां आर्य, और इसके अलावा फिर अनार्य, आर्य अनार्य आपस में संघर्ष करते रहे, ठीक है, संघर्ष करते रहे दोस्तों, हिंसा वगैरह जैसे कार्य होने लगे। हम कह सकते हैं कि भाई इन दोनों के मध्य भी संघर्ष हुआ, विचारधाराओं का संघर्ष चला, ठीक है, विचारधाराओं का संघर्ष चला, तो यह भी एक प्रकार से जो है उदय का कारण बना, ठीक है। धार्मिक उदय का मतलब दोस्तों ऐसा नहीं कि धर्म का उदय, धर्म के साथ साथ दोस्तों बौद्धिक चेतना का भी तो विकास हो रहा है, है ना। लोगों को सही गलत का समझ में आ रही है कि क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। तो दोस्तों <clears throat> इस प्रकार से यह भी एक कारण है। दूसरा धार्मिक असंतोष है, वेदवाद है, बहुदेववाद है, यज्ञवाद है, ठीक है, यही बात आ गई। वेदवाद, वैदिक शिक्षा, बहुदेववाद, बहुत सारे देवता, यज्ञवाद, यज्ञ कर्मकांड, ठीक है। अब यह किस प्रकार से देखिए दोस्तों, इस समय ब्राह्मण धर्म जटिल तथा यांत्रिक बन गया था तथा समाज के एक बड़े भाग में ब्राह्मण के विरोध में घोर असंतोष फैल गया, ठीक है, बिकॉज इस इस प्रकार की जो है चीजें चल रही थी, ब्राह्मणों का विरोध किया जाने लगा। बौद्ध साहित्य में वेद प्रमाण तथा बहुदेववाद की कटु आलोचना की गई, ठीक है, वेदों की प्रमाणिकता को लेकर और बहुदेववाद की क्या की गई, आलोचना की गई। यहाँ पे देखिए दोस्तों, स्वयं महात्मा बुद्ध ने कहा कि वैदिक धर्म हीन विद्या है तथा वैदिक मंत्र केवल जल विहीन मरुस्थल तथा पथहीन पंथहीन जंगल है। इस प्रकार से जो है आलोचना की जाने लगी। यज्ञवाद का विरोध करते हुए बुद्ध ने आनंद से कहा था, आनंद जो इनका शिष्य था, क्या बोलते हैं, प्रिय शिष्य था, क्या बोलते हैं कि सभी संस्कार व्यय धर्मा है, अप्रमाद के साथ अपने मोक्ष का संपादन करें। कि भाई साहब आप जो है ऐसे प्रमाद, ऐसे लोभ लालचों में ना पड़े, ये सभी संस्कार जो है ये व्यय धर्मा है, आप ऐसे लोभ लालचों में ना पड़े, आप जो है अपना मोक्ष की क्या करें, अप्रमाद के साथ अपने मोक्ष का संपादन करें, ठीक है। तो यज्ञवाद का भी विरोध किया जा रहा है, वैदिक शिक्षा का, है ना, वेदों के अंदर जो बहुदेव या फिर हम कह सकते हैं वैदिक काल में जो बहुदेववाद प्रथा है उसका विरोध किया जा रहा है, ठीक है। आगे देखिए, इस धार्मिक आंदोलन के बीज ब्राह्मण ग्रंथों में ही विद्यमान थे। देखिए दोस्तों, आप खुद सोचिए कि यह जो धार्मिक आंदोलन शुरुआत हुई, यानी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो धार्मिक आंदोलन की शुरुआत हुई, वह दोस्तों इसका जो बीजारोपण है वह खुद ब्राह्मण ग्रंथों में ही था, ठीक है। उपनिषदों में ही दोस्तों इस प्रकार की जो है जानकारी हमें मिल जाती है। अब देखिए कैसे अरण्यक ग्रंथों में उन बीजों को अंकुरित किया था तथा उपनिषद ग्रंथों में उन अंकुरों को पल्लवित किया, यानी कि उपनिषदों के अंदर जो है ये धार्मिक आंदोलन का बीजारोपण हो चुका था उपनिषद ग्रंथों के अंदर, ठीक है। देखिए धार्मिक सुधारों में अभी इस चीज को हम आगे जो है दोस्तों मैं करूंगा क्लियर, है ना, एक, एक बार शॉर्ट में लिखा है, इस चीज को आगे क्लियर करूंगा मैं, ठीक है। आप अभी ये याद रखिए कि जो धार्मिक आंदोलन का जो बीजारोपण हुआ वह दोस्तों उत्तर वैदिक काल के अंदर अरण्य ग्रंथों और उपनिषद ग्रंथों में हो गया, और उपनिषद ग्रंथ के अंदर जो है दोस्तों शुरुआत हो गई थी। उपनिषद ग्रंथों में जो बीजारोपण हुआ था उनको क्या किया गया, उनको और पल्लवित किया, उपनिषदों के अंदर ही दोस्तों जो है हम कह सकते हैं कि ऐसी जो है कर्मकांडों का धीरे धीरे विरोध होने लगा उपनिषद ग्रंथों में ही। ठीक है, हम बात करेंगे धार्मिक सुधारों में ब्राह्मण तथा क्षत्रियों का समान रूप से योगदान रहा। ऐसा नहीं है कि दोस्तों अगर ब्राह्मण विरोधी नीति अपनाई जा रही है तो कोई ब्राह्मणों ने सपोर्ट नहीं किया, ब्राह्मण भी स्वयं सपोर्टर थे। जो ब्राह्मण, ठीक है, जो अपने चेतना अपने विवेक से सोचते थे वो सपोर्ट में थे इन क्षत्रियों के। स्वयं यहाँ पर देखिए बौद्ध धर्म में बुद्ध स्वयं तो क्षत्रिय थे, ठीक है, जो इस प्रकार की नीतियां को फॉलो कर रहे थे, ठीक है, परंतु उनके सबसे प्रख्यात शिष्य यहाँ सारिपुत्र है, मोदगलायन है, महाकश्यप स्वयं ब्राह्मण थे। तो ऐसा नहीं है कि ब्राह्मणों ने बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया, ब्राह्मणों ने सपोर्ट किया, लेकिन उदय जो हुआ वो क्षत्रियों के उसमें ज्यादा योगदान था। बहुत सारे राजा जो है दोस्तों <clears throat> उन्होंने भी सपोर्ट किया इन धर्मों को, लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्राह्मणों ने इसका बिल्कुल ही विरोध किया। बहुत सारे ब्राह्मण भी है जो इस धार्मिक आंदोलन के पक्ष में थे, जैसे कि स्वयं बौद्ध के ही शिष्य सारिपुत्र मोदगलायन और महाकश्यप जो है स्वयं ब्राह्मण होते हुए भी दोस्तों बौद्ध के क्या थे, शिष्य थे, और इनके रीति रिवाज इनके द्वारा चलाए गए जो जो नियम था उसको फॉलो कर रहे थे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए दोस्तों यह बात इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि यज्ञवाद तथा कर्मकांडों की पहली चुनौती मैंने बताया ना दोस्तों उपनिषदों में ही मिलती है। पीछे क्या लिखा है कि देखिए हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो भी यही है, इस टॉपिक को जो हम पढ़ रहे हैं दोस्तों वह भी यही है, वेदवाद, बहुदेववाद, यज्ञवाद, है ना, यज्ञवाद या कर्मकांड जो भी है। तो देखिए दोस्तों इसको हमने मैंने आपको यही बता दिया कि अरण्य ग्रंथों में यानी कि धार्मिक आंदोलन के जो बीजारोपण है अरण्य ग्रंथों में उन बीजों को अंकुरित किया और उपनिषद ग्रंथों में अंकुरों को पल्लवित किया, यानी कि एकदम जो है आंदोलन को पल्लवित किया, अंकुरित होने के बाद में जो है फसल पूरा जो बीज जो है पूरा पल्लवित हो चुका है। ठीक है, देखिए उपनिषद में किस प्रकार जो है दोस्तों बातें हुई। देखिए यज्ञवाद तथा कर्मकांडों को पहली चुनौती उपनिषदों में ही मिली थी, ये बात याद रखना। यानी कि धार्मिक आंदोलन का जो बीजारोपण हुआ, जिनके जो बीज अंकुरित हुए उनको पल्लवित दोस्तों उपनिषदों ने नहीं किया था, शुरुआत इनकी पहले ही हो गई थी। देखिए यज्ञवाद तथा कर्म कांडों को पहली चुनौती उपनिषदों में मिली, उपनिषदों में मिली, लेकिन ये कुछ आगे कुछ कर नहीं पाए। क्यों? देखिए किंतु ये किसी धार्मिक क्रांति को जन्म न दे सके, क्योंकि न तो इनमें वेदों की प्रमाणिकता का खंडन किया गया, इनमें खंडन नहीं, इनमें बात कही गई कि हाँ ये कर्मकांड ऐसे हैं, ये ऐसे, चुनौती दी गई, लेकिन वेदों की प्रमाणिकता का खंडन नहीं किया गया, और न ही प्रबल रूप से ब्राह्मणीय श्रेष्ठता का खंडन किया गया, न ही इसने लोगों की धार्मिक भावना को संतृप्त करने योग्य किसी नवीन धर्म की संकल्पना दी। न तो कोई नवीन धर्म की संकल्पना दी, अब जैसे बौद्ध धर्म है गोत और महावीर स्वामी, इन्होंने तो नवीन धर्म की संकल्पना दी, ऐसा लेकिन उपनिषदों में हमें देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, कर्मकांडों को यज्ञवाद को चुनौती मिली उपनिषदों में, लेकिन दोस्तों न तो इन्होंने जो है वैदिक जो जो वैदिक प्रमाणिकता है इनका खंडन किया, नहीं दोस्तों ब्राह्मणीय श्रेष्ठता का खंडन किया, और दोस्तों न ही किसी नए धर्म की संकल्पना का उन्होंने क्या किया, कोई नए धर्म की संकल्पना दी, ना ही इन्होंने वो दिया। तो इस प्रकार से आधारशिला पृष्ठभूमि तो तैयार हो गई, हम कह सकते हैं कि यज्ञवाद कर्म कांड इनको पहली चुनौती उपनिषदों में मिल गई, लेकिन दोस्तों इस चुनौती को वास्तविक रूप से जो अमली जामा पहनाया गया, यानी वास्तविक रूप दिया गया दोस्तों, वो आगे चलकर फिर गौतम बुद्ध है, महावीर स्वामी, ये देते हैं, बिकॉज उपनिषदों में इनका खंडन नहीं किया गया। शुरुआत हुई लेकिन खंडन नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों अब विरोध कौन कर रहा है? बुद्ध कर रहे हैं, स्वामी जी कर रहे हैं, महावीर स्वामी कर रहे हैं, ठीक है, इनके द्वारा विरोध किया गया। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। स्टार लगा रहा हूं दोस्तों, उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ रहा होगा आपको इजीली, ठीक है। बड़े ही आराम से इसको समझाऊंगा बिकॉज दोस्तों आगे फिर हम धर्मों को पढ़ेंगे, ये चीज समझनी बहुत जरूरी है पहले। आइए आगे देखते हैं और क्या कारण रहे। और सामाजिक आर्थिक असंतोष भी कारण रहा, ठीक है दोस्तों। समाज के अंदर हम देख रहे हैं द्विजों को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया। द्विज के अंदर दोस्तों कौन आते हैं? द्विज के अंदर दोस्तों ब्राह्मण आते हैं, क्षत्रिय आते हैं, वैश्य आते हैं, ठीक है। द्विज यानी द्विजन्मा, मैंने करवाया था ना, द्विज यानी द्विजन्मा, इनका पहला जन्म वैसे हो गया, दूसरा जन्म दोस्तों शिक्षा वगैरह ग्रहण करने के बाद में दोस्तों उपनयन संस्कार वगैरह हो जाता है, उसके बाद में वो दूसरा जन्म हो जाता है ना। तो इस वजह से अब देखिए दोस्तों, प्रोफेसर आर एस शर्मा के अनुसार बौद्ध धर्म का उदय नव विकसित नगरीय परिवेश में अवमानित मूल्यों को समाप्त करने तथा जो अच्छा और प्रगतिशील है उसे समर्थन प्रदान करने के लिए हुआ था। Professor R S Sharma, Ram Sharma का मानना है कि अच्छी चीजों को जो है समर्थन देने के लिए बौद्ध धर्म का क्या हुआ, उदय हुआ। इसके कारण नई अर्थव्यवस्था तथा अतिरिक्त उत्पादन के आधार पर नगरीय जीवन का विकास हुआ और व्यापारिक अर्थव्यवस्था फली फूली, ठीक है दोस्तों। आर्थिक असंतोष के अंदर हम देख रहे हैं, आगे देखते हैं। जैन धर्म में ने लोगों में अहिंसा और सदाचार का प्रचार किया, और क्योंकि अब देखिए दोस्तों वही बात आ गई यहाँ, क्योंकि कृषि में छोटे छोटे जीवों की हिंसा की संभावना थी, पॉसिबिलिटी थी दोस्तों, होगा डेफिनेटली होगा, अतः जैनियों ने बड़ी संख्या में कृषि को छोड़कर व्यापार व्यवसाय अपनाया, ठीक है। कृषक वर्ग था वो जैन धर्म को स्वीकार इतना नहीं किया, बिकॉज वो खेती करते थे तो उसमें हिंसा होना स्वाभाविक बात थी। विविध विशेषाधिकारों का दावा करने वाले पुरोहित या ब्राह्मण की श्रेष्ठता के विरुद्ध सर्वप्रथम क्षत्रिय वर्ण खड़ा हुआ, जो नए धर्मों के उद्भव का अन्यतम कारण बना। क्षत्रिय वर्ण खड़ा हुआ, यहाँ पर गौतम बुद्ध है, महावीर स्वामी है, क्षत्रिय थे ये दोस्तों, ठीक है, क्षत्रिय कुल से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर आ गई। चलिए आगे देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ एक बात आपको ये भी समझनी है, यहाँ एक बात आपको ये समझनी है कि यहाँ गौतम बुद्ध है, महावीर स्वामी है, जैन धर्म बौद्ध धर्म का उद्भव हम देख रहे हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है कि केवल इन दो धर्मों का ही उद्भव हुआ था, इन दो धर्मों के अलावा और भी बहुत सारे धर्म थे, ठीक है। अभी तक हमने क्या जाना, पहले मेरे प्यारे बच्चों ये सुन लो, अभी तक मेरे प्यारे बच्चों हमने जाना कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म, या फिर हम कह रहे हैं कि धार्मिक आंदोलन के शुरुआत का कारण क्या था, ठीक है, और शुरुआत कहां से हुई, तो मैंने बता दी उपनिषद में ही दोस्तों चुनौती तो मिल गई थी, लेकिन वास्तविक शुरुआत यहां से देखते हैं। शुरुआत का कारण क्या था, उस कारणों में हमने बहुत सारे कारण देखे, लोहे का प्रयोग देखा दोस्तों, ब्राह्मण और क्षत्रियों के बीच में प्रतिस्पर्धा देखा, ठीक है, सामाजिक आर्थिक असंतोष देखा, ठीक है, वर्गों के अंदर भेदभाव, जैसे मैंने अभी लिखवाया नहीं, इसमें कहीं नहीं आया, लेकिन मैंने आपको बता दी कि हाँ द्विजों के और शूद्रों के बीच में <coughs> द्विज वर्ण हो गए, शूद्र वर्ण हो गया, इनके बीच में भेदभाव किया गया है ना। तो इस प्रकार के सामाजिक भेदभाव देख लो, आर्थिक असंतोष देख लो, ठीक है, पशु बलि है, ठीक है, बहुत सारे कर्मकांड किए जाने लगे। इन सब की वजह से दोस्तों इनको, इनका उदय होना फिर पॉसिबल था, इनका उदय होना स्वाभाविक था, इन्हें इन धर्मों का फिर उदय होना ही था।
और क्षत्रियों ने फिर इस उदय में योगदान दिया, बिकॉज ब्राह्मण तो स्वयं उन कार्यों के अंदर क्या थे, संलिप्त थे, ठीक है, यज्ञ कर्म कांड इन सबको मान रहे थे, स्वयं को श्रेष्ठ मान रहे थे, तो फिर क्षत्रियों ने जो है दोस्तों फिर शुरुआत करी, ठीक है, ये बात हमने पढ़ी अभी तक। लेकिन अब हम आगे क्या पढ़ेंगे दोस्तों, ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। अब हम आगे ये, ये देखेंगे कि हम, मैंने आपको बताया कि बहुत सारे जो है संप्रदायों का उदय हुआ था। ऐसा नहीं कि धार्मिक आंदोलन के तहत केवल दो ही संप्रदायों का उदय हुआ, बौद्ध और जैन, ऐसा नहीं है, बहुत सारे संप्रदायों का उदय हुआ। लेकिन दोस्तों उनमें जो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध रहे वो ये दो ही संप्रदाय रहे। लेकिन वह जो बहुत सारे संप्रदाय हैं उनमें भी महत्वपूर्ण छह संप्रदाय ऐसे हैं दोस्तों जो कि प्रकाश में लाए, छह संप्रदाय ऐसे हैं जिनका दोस्तों हमें विवरण मिलता है, उनकी हम बात करेंगे। और उसके बाद में दोस्तों कल वाले लेक्चर में फिर हम जैन धर्म और बौद्ध धर्म की शुरुआत, जो भी है जैन धर्म की शुरुआत करेंगे, ठीक है। अब देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में गंगा घाटी क्षेत्र में बौद्ध ग्रंथ ब्रह्मजाल सूत्र, दिग निकाय का एक भाग है ये, ठीक है दोस्तों, दिग निकाय का एक भाग है ब्रह्मजाल सूत्र, दिग निकाय का एक भाग के अनुसार बासठ तथा जैन ग्रंथ सूत्र कृतांग के अनुसार तीन सौ तिरसठ संप्रदायों का उदय मिलता है। अभी तो हम दो की ही बात कर रहे हैं, जैन धर्म बौद्ध धर्म, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ ग्रंथों में अलग अलग जानकारी मिल रही है। बौद्ध ग्रंथ बोल रहा है कि ऐसे बासठ अलग अलग संप्रदायों का उदय हुआ, जैन ग्रंथ बोल रहा है ऐसे तीन सौ तिरसठ संप्रदायों का उल्लेख हुआ। इसके अलावा दोस्तों स्थानांग, स्थानांग नामक एक जैन ग्रंथ में भी उस काल के कई दार्शनिक सिद्धांत देखने को मिलते हैं। इसमें भी दोस्तों और बहुत सारे उस काल के जो दार्शनिक सिद्धांतों की संप्रदायों को उल्लेख में मिलता है। बौद्ध साहित्य में अपने संप्रदाय से भिन्न संप्रदायों को अन्य तिथित्य कहा गया है, यानी कि बौद्ध धर्म के अलावा और भी बहुत सारे धर्म थे, उन सबको क्या कहा गया है, अन्य तिथित्य। चलिए दोस्तों यह तो एक सामान्य बात है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में गंगी घाट, गंगा घाटी क्षेत्र में जैन धर्म और बौद्ध धर्म के अलावा भी दोस्तों जो है महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण संप्रदाय का उदय हुआ था। उसमें छह महत्वपूर्ण संप्रदाय है दोस्तों, उनकी हम बात करने वाले हैं। चलिए आइए, उनका उल्लेख भी दिग निकाय के अंदर मिलता है, आइए देखते हैं। देखिए ये सारा मैं लेकर आया हूं, इसको एक, एक सरल भाषा में समझो। आप बस ये समझो कि दिग निकाय जो है ना, दिग निकाय में उन छह महत्वपूर्ण संप्रदायों का उल्लेख है। बस ये बात है ना, यही बात है, ये पूरा जो लिखा हुआ है ना इसका सार यही है कि दिग निकाय के अंदर जानकारी हमें मिलती है। अब दिग निकाय के अंदर भी कहाँ कहाँ क्या है, मोटा मोटा याद रखो, दिग निकाय या दीर्घ निकाय कहीं मिल जाता है, एक ही बात है। तो देखिए दिग निकाय के सामान्य फल सूत्र इसका एक भाग है। सामान्य फल सूत्र में संसार का परित्याग करने वाले गौतम बुद्ध के समकालीन, गौतम बुद्ध के समकालीन अन्य प्रभावशाली धर्म नायकों, अन्य प्रभावशाली धर्म नायकों जिन्होंने अलग अलग संप्रदायों का क्या किया, स्थापना की, अन्य प्रभावशाली धर्म नायकों की सूची दी गई है। इस ग्रंथ में मगध नरेश अजात शत्रु, अजात शत्रु द्वारा अपनी ज्ञान पिपासा को शांत करने के लिए, यानी ज्ञान की जो, हम कह सकते हैं इच्छा थी, उसे शांत करने के लिए उस समय प्रचलित छह महत्वपूर्ण संप्रदायों के प्रणेताओं से की गई चर्चा का वर्णन मिलता है। यानी कि छह संप्रदायों की जानकारी मिलती है जिनसे अजातशत्रु क्या करता है, चर्चा करता है, चर्चा। ठीक है दोस्तों, संप्रदाय प्रणेताओं की की गई चर्चा का वर्णन मिलता है तथा उन्हें उन्हें क्या कहा गया? उन्हें पब जीतो पब जीतो यानी कि गह त्यागी, तीर्थंकरो यानी कि संप्रदाय की स्थापना करने वाले, वह गणचरियों यानी कि अपने अनुयायियों के नायक कहा गया है। ठीक है, इन्हें यह तीन नामों से जो है दोस्तों पुकारा गया है। पब जीतो, गृह त्यागी, तीर्थंकरों, संप्रदायों की स्थापना करने वाले, वह गणचरियों अपने अनुयायियों के नायक कहा गया है। कुल मिला के इस पूरी का सार यही है कि दिग निकाय के अंदर छह अन्य संप्रदायों का उल्लेख देखने को यहाँ पर हमें मिलता है। दिग निकाय के अंदर छह अन्य संप्रदायों का उल्लेख हमें देखने को मिलता है, उनकी बात हम यहाँ करने वाले हैं। अब देखिए वो छह कौन कौन से हैं। देखिए दोस्तों, एक है निगंठनाथ पुत्र, है ना, निगंठनाथ पुत्र है, इनको निर्ग्रंथ ज्ञात्र पुत्र भी बोल देते हैं दोस्तों। यह स्वयं महावीर स्वामी ही है, ठीक है, यानी कि श्रमणों में कदाचित प्राचीनतम संप्रदाय निगंठों अथवा जैनों का था, ठीक है। निगंठनाथ पुत्र बोल दो, जैन बोल दो, तो एक तो हो गया दोस्तों जैन, ठीक है, जैनों का। इसके बारे में तो विस्तार से हम पढ़ेंगे दोस्तों, जैन धर्म पर तो पूरा के पूरे लेक्चर बनेंगे, सात आठ जितने भी बनेंगे, है ना। एक ये हो गया। दूसरा दोस्तों पूर्ण कश्यप। पूर्ण कश्यप जो है वह घोर अक्रियावादी या अकर्मवादी या अकर्मवादी, एक ही बात हो गई है ना, अकर्मवादी है ना, अक्रिय दो बार लिखा गया है ना, घोर अक्रियावादी या अकर्मवादी थे। अकर्म से ही पता चल रहा है, अक्रिया से ही पता चल रहा है कि कर्मों में विश्वास नहीं करना। अब देखिए दोस्तों यह किस चीजों को मानते थे। देखिए पूर्ण कश्यप, मैं आपको बता रहा हूं कि इन दो धर्मों के अलावा भी दोस्तों फिर और छह धर्म थे, यानी कि एक तो जैन हो गया और इसके अलावा और पांच धर्म और थे। वो कौन कौन से थे, धार्मिक संप्रदाय और थे जो कौन कौन से थे वो देखिए। पूर्ण कश्यप, इन्होंने ये मत रखा कि मनुष्य के अच्छे या बुरे कर्मों का कोई फल नहीं होता, अर्थात न तो आत्मनियंत्रण, ईमानदारी जैसे गुणों का कोई पुण्य मिलता है और न ही हत्या, चोरी या झूठ बोलने से कोई पाप की भागीदारी होता है। दोस्तों आज अगर व्यक्ति कोई गलत काम करने से रुक रहा है तो वो किस वजह से रुक रहा है? आज आप चोरी करने से रुक रहे हो, आज आप हत्या करने से रुक रहे हो, आज आप पाप करने से रुक रहे हो, तो किस वजह से रुक रहे हो? दो कारण हो सकते हैं। एक तो ये कि हाँ भाई चलो ठीक है, कानून के अनुसार अपराध है, जेल हो जाएगी, ठीक है, एक तो है। एक दोस्तों हमारे अंदर ही एक ईश्वर बैठा है जो सही गलत का निर्णय करता है। एक बोलता है कर दे, लेकिन उसको रोकने वाला एक और व्यक्ति बैठा है जो बोलता है नहीं ये गलत है। हमें वो एक और व्यक्ति क्या है, वो एक प्रकार से ईश्वर मान लो उसको, कुछ भी मान लो, एक पावर मान लो, पॉजिटिव पावर मान लो, जो हमें रोकती है। यानी कि हमारे मन में तो एक भय है कि हमें ईश्वर देख रहा है, हमें भी जो दोस्तों मृत्यु के बाद जो है उसे जवाब देना है, ठीक है। हमें जो है दोस्तों जो स्वर्ग नरक की बहुत सारी परिकल्पनाएं बनी है कि हमारे साथ ऐसा होगा ऐसा, तो कुछ ना कुछ भय हमारे मन में है, है ना। कर्मा का भी भय है कि कर्म जो है वो लौट कर आएगा, ठीक है, जैसा किया वैसा भरो, ठीक है। तो ये सब कुछ भय की वजह से हम रुक जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ ऐसे लोग या हम कह सकते हैं ऐसे संप्रदायों का उद्भव हो गया जो ये बोल रहे हैं कि भाई साहब ईमानदारी कितने रह लो कोई फल नहीं मिलना, कितने पाप कर लो कोई सजा नहीं मिलनी, तो फिर क्या होगा? फिर तो दोस्तों छोटी छोटी चीजों के लिए अपराध होने लगेंगे, क्योंकि कर्म कैसे भी करो उसका कोई फल नहीं है। तो ये थे, ठीक है, इस वजह से ज्यादा चले नहीं दोस्तों, ठीक है। आगे मैं आपको बताऊंगा, इसका एक और बात बताऊंगा जब <coughs> इन्हें जब कुछ महत्व दिया गया, आगे बताऊंगा, एक लाइन है, अच्छी लाइन है, ठीक है। आगे देखो, ये प्रारंभ में दास पुत्र थे। हम बात कर रहे हैं दोस्तों किसकी, हम बात कर रहे हैं पूर्ण कश्यप की। ये प्रारंभ में दास पुत्र थे तथा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के सोलहवें वर्ष इन्होंने श्रावस्ती में जल समाधि ली। मगध नरेश अजातशत्रु ने पूर्ण कश्यप से ज्ञान प्राप्त किया था। देखिए याद रखना ना जल समाधि वाली घटना। फिर तीसरा देखो दोस्तों, पहला हो गया जैन, दूसरा हो गया पूर्ण कश्यप, तीसरा अजीत केश कंबलिन। अजीत केश कंबलिन दोस्तों <coughs> भौतिकवादी उच्छेदवादी। ये क्या मानते हैं, भारतीय इतिहास में सर्वप्रथम इन्होंने ही पूर्ण भौतिकवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, यानी कि इनके अनुसार कार्यों का पुण्य या पाप के रूप में कोई संचित फल नहीं मिलता है, मृत्यु के बाद सब कुछ नष्ट हो जाता है। आप कुछ भी करो मरने के बाद सब नष्ट है। इनका मानना यह है कि कोई कार्यों का कोई किसी प्रकार का कोई संचित फल नहीं मिलता है। सेम लगभग मिलता जुलता सा लग रहा है आपको, है ना। आगे देखिए, शरीर के पांच तत्वों तत्व मरने के बाद ब्रह्मणीय तत्वों में विलीन हो जाते हैं तथा पुनर्जन्म नहीं होता। दोस्तों एक बात, पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते, ये इंपॉर्टेंट है, पूछेगा एग्जाम में, यही पूछता है। अजीत केश कंबली, ठीक है, भौतिकवादी, उच्छेदवादी, एक ही बात है, पुनर्जन्म में विश्वास नहीं। आगे देखो, उनकी शिक्षा के इस भौतिकवादी पक्ष के कारण ही उन्हें बाद में चार्वाक या लोकायत दर्शन के से जोड़ दिया गया। चार्वाक दर्शन क्या है? <coughs> ऋषि चार्वाक क्या बोलते हैं? <coughs> ऋषि चार्वाक बोलते हैं जब तक जियो शान से जियो, कर्जा लेके घी पियो। विजय माल्या जैसे लोग चार्वाक को फॉलो करने वाले हो सकते हैं, है ना, जो कि कर्जा लेके घी पी रहे हैं विदेश में बैठ के, है ना, नौ नौ हजार के करोड़ के घोटाले कर रहे हैं। तो चार्वाक तो ये बोलता है कि जियो तो शान से जियो। इसको एक वो अलग ही लाइन है उसकी संस्कृत में जो भी है वो मुझे याद नहीं, लेकिन उसका हिंदी अर्थ यही है कि जब तक जियो शान से जियो, कर्जा लेके घी पियो। तो ऐसे दर्शन है चार्वाक दर्शन, ऋषि चार्वाक का कथन भी यही है ना। आगे देखिए दोस्तों, फिर पकुद कच्चायन, ये नित्यवादी थे। नित्य यानी कि <coughs> इस प्रकृति में, सृष्टि में सब कुछ नित्य है, ठीक है। ये घोर अकृतवादी थे। इनके अनुसार संसार में सात तत्व, सात तत्व यानी क्षिति है, जल है, पावक है, वायु, सुख, दुख तथा आत्मा। क्षिति दोस्तों पृथ्वी का पर्यायवाची है। <coughs> क्षिति यानी पृथ्वी, पावक यानी अग्नि होती है, ठीक है। तो अगर क्षिति ना आए तो पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, सुख, दुख तथा आत्मा। तो इनके अनुसार संसार में सात तत्व, सात तत्व कौन कौन से? क्षिति यानी पृथ्वी, जल, पावक यानी अग्नि, वायु, सुख, दुख तथा आत्मा। अकृत, अपरिवर्तनीय, अनिर्मित, अचल तथा नित्य है। कि ये चीजें जो है नित्य है संसार के अंदर, सात तत्व। अतः संसार में न कोई किसी को मारता है और न ही कोई मारा जाता है, नित्यवादी है। ठीक है भाई, यही चीजें नित्य है, बाकी कुछ नहीं। <coughs> इसके अलावा फिर पांचवें नंबर पर संजय वेलठपुत्त।
संदेहवादी है, अज्ञेयवादी है, अनिश्चयवादी। इन्होंने किसी मत में न तो स्वीकार किया न अस्वीकार किया, संदेहवादी है। संदेहवादी, संदेह, हर एक चीज को संदेह से देखना। अभी एक ऐसा वाक्य दिखाऊंगा, उसमें वाक्य है पूरा पूरा लाया हूं इसमें दिग्निकाय के अनुसार, ना तो किसी में विश्वास कर रहे हैं ना ही अविश्वास व्यक्त कर रहे हैं। एक बार पानी पी लें, <clears throat> पता नहीं क्या हो गया। चलिए इनको याद रखना, इनके मिलान करो के रूप में आते हैं। एक ये किसको मानते हैं, पुण्य कश्यप किसको मानते हैं। तो दोस्तों देखो, मैं जो चीज क्वेश्चन आता है वो आपकी सुविधा के लिए मैं सारे काम कर देता हूँ। मुझे पता है क्वेश्चन आएगा, मिलान करो के रूप में आएगा, पूछेंगे किसका क्या मत है, तो मैं पीछे सारणी ले आया, मुझे पता था आएगा, तो बच्चे पूरा वीडियो लास्ट में कभी रिवीजन करना हो तो पीछे सारणी बना के लिया, तो डोंट वरी, ठीक है। इन्होंने न तो किसी मत को स्वीकार किया और न ही किसी का खंडन किया, न्यूट्रल, ठीक है। जैसे हम देखते हैं ना <clears throat> कि वो गुट निरपेक्षता, किसी गुट का जो है पक्ष नहीं करना, बस बीच में तटस्थ रहो, न तो किसी को स्वीकार करो न किसी का खंडन करो। किसी चीज के बारे में ये इतना अनिश्चय थे कि उनको कुल बुलाने वाले सर्प फण की संज्ञा दी गई है, ठीक है, यानी कि हर चीज में संदेह। अब दिग्निकाय में इनका निम्न वक्तव्य मिला है, एक वक्तव्य मिला। अब देखिए दोस्तों वह वक्तव्य कितना संदेह भरा है। देखिए, यदि तुम मुझसे पूछते हो कि क्या कोई दूसरा संसार भी है, और यदि मैं मानता हूं कि हाँ दूसरा संसार हो सकता है, तब मैं तुमसे वैसा ही कह दूंगा, किंतु वह नहीं होता जो मैंने कहा है। मैं नहीं कहता वैसा होता है, मैं यह नहीं कहता कि इसके अन्यथा भी कुछ है, मैं यह भी नहीं कहता कि वैसा नहीं है। यानी मैं ये भी कहता हूं कि ऐसा हो भी सकता है और मैं ये भी कहता हूं कि ऐसा नहीं हो सकता। यानी कि ये विश्वास भी व्यक्त कर सकता है और इसका खंडन भी कर सकता है, या फिर विश्वास व्यक्त नहीं भी कर सकता और खंडन भी नहीं कर सकता, मान भी सकता और नहीं भी मान सकता। इसका मतलब कुल मिला के यही है, ये संदेहवादी, ठीक है। अक्सर दोस्तों हम भी संदेहवादी हो जाते हैं घर में, पापा बोलते हैं कि हाँ ये काम तूने किया, ऐसे करके फिर यूं कर देते हैं, यूं करते हैं, यूं करते हैं। वो बोलते हैं ये हाँ है या ना है, तुम बोलते हैं ना है हाँ है, है ना। हम क्या हो जाए दोस्तों कंफ्यूज है, तो हम उस समय संदेहवादी बन जाते हैं, है ना। <coughs> यानी कि वो हम पर कोई संदेह कर लेता है। तो दोस्तों कुल मिला के वैसा ही है ये। प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु सारिपुत्र तथा महा महामोदगलायन बौद्ध संघ से जुड़ने से पहले इन्हीं के शिष्य थे। और देखिए दोस्तों, ऐसे मैंने बोला अगर ऐसे धर्म आ जाएंगे दोस्तों तो फिर क्या होगा, जब जो बोल रहा है कि पाप करने का कोई फल नहीं है और पुण्य करने का भी कोई फल नहीं, तो लोग फिर पाप पुण्य तो करेंगे ही नहीं <coughs> और पाप छोटे छोटे कामों के लिए पाप करने लग जाएंगे। तो इस वजह से अब देखिए प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु सारी, ये ब्राह्मण थे, मैंने आपको बताया, बाद में बौद्ध संघ में आए, बौद्ध भिक्षु बने। सारिपुत्र है महामोदगलायन, ये बौद्ध संघ में जुड़ने से पहले इन्हीं के ही शिष्य थे, यानी कि इन्हीं के शिष्य थे। तो फिर जब ये बौद्ध संघ में जुड़े तब क्या बात हुई, देखिए सुनिए। इनके बौद्ध धर्म अपना लेने पर मगध के लोगों ने बिंबिसार से शिकायत की कि गौतम बुद्ध तो कुटुंबों का नाश करने के लिए उत्पन्न हुआ है। कि भाई साहब ऐसे लोगों को आप कुटुंबों में डाल रहे हो जो लोग ऐसी ऐसी बातों को मानते हैं, है ना, संदेहवादी है, अक्रियावादी है, अकर्मवादी है, ठीक है, इन चीजों को मान रहे हैं। ऐसे लोगों को आप बौद्ध धर्म में, बौद्ध संघ में दोस्तों शामिल करके क्या कर रहे हो, कुटुंबों का नाश करोगे।
ऐसी बात होने लगी, ठीक है। चलिए फिर दोस्तों, फिर छठे नंबर पर है, हम छह बात है, छठे नंबर पर है मखली पुत्र गोसाल, आजीवक है, ये भाग्यवादी है, प्रारब्धवादी है, नियतिवादी। नियति में विश्वास रखते हैं, भाग्य में विश्वास करते हैं, जो होगा भाग्य के द्वारा होगा, नियतिवाद है ना। हम इतिहास दर्शन में भी तो नियतिवाद पढ़ते हैं कि ये तो नियति ही है, ऐसा होना संभव था, इसके पीछे कोई कुछ नहीं है, है ना, कोई कारण। जैसे दोस्तों मैंने भी आपको बताया कि कार्यकरण सिद्धांत, यानी कि हर एक काम के पीछे कोई ना कोई कारण होता है, हर एक घटना के पीछे कोई ना कोई कारण होता है, ठीक है। और अगर कोई कारण नहीं मिलता तो उसको हम या तो संयोग बोल देते हैं या फिर हम दोस्तों नियतिवाद भी कह सकते हैं, भाई ये तो नियति था, ये तो होना ही था। कार्यकरण सिद्धांत के ये चुनौती देते हैं नियतिवादी, संदेह, नियतिवादी कह दो, या फिर हम कह देते हैं कि संयोग को मानने वाले, है ना, अवश्यम भाविता को मानने वाले। ये कार्यकरण सिद्धांत को इतिहास की जब इतिहास दर्शन पढ़ते हैं तो उसको चुनौती देते हैं। कार्यकरण वाला बोल रहा है कि नहीं कारण है, ये बोल रहे हैं नियति, नहीं नहीं नियति में ये था, इसका कोई कारण नहीं है, नियति में था, ठीक है। तो कहने का मतलब दोस्तों नियतिवादी, भाग्यवादी, भाग्य पे विश्वास रखने वाले। मखलीपुत्र गोसाल आजीवक, इसको मैं डिटेल में नहीं लेकर आया हूँ। क्यों नहीं लेकर आया दोस्तों? बिकॉज इसका हमारे अलग से टॉपिक दिया हुआ है। आप देखो जैन धर्म, बौद्ध धर्म और आजीवक संप्रदायों का उद्भव अलग से दिया हुआ दोस्तों, इसलिए उसको मैं डिटेल से आपको आगे इसको अलग से, इस पूरे को अलग से पढ़ाऊंगा डिटेल में, इसको मैं नहीं लेकर आया हूं इसमें, है ना, बिकॉज हमारे अलग टॉपिक है, उसमें आराम से पढ़ेंगे, ठीक है। नहीं तो ये लेक्चर फिर बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा, जिसमें इस लेक्चर का उद्देश्य सिर्फ यही समझाना है कि इन दो धर्मों के उदय के पीछे क्या क्या कारण निहित थे, ठीक है। और इसके अलावा जो इनके समकालीन जो कुछ अन्य महत्वपूर्ण जो छह और जो दर्शन है दोस्तों, उनकी भी हमने बात कर ली, एग्जाम में आते हैं प्रश्न, ठीक है। आगे देखो, उपरोक्त छह बौद्धेतर संप्रदायों में अजातशत्रु सर्वप्रथम निगंठनाथ पुत्र महावीर स्वामी से मिलते हैं। सबसे पहले महावीर स्वामी से मिलते हैं। अजातशत्रु के अनुसार इन छह में संजय वेल वेलटपुत्र सबसे अधिक मूर्ख थे, ठीक है। संजय वेलपुत्र दोस्तों पीछे नाम आता है ना, देखिए ये रे संदेहवादी, ठीक है, ये सबसे ज्यादा मूर्ख थे। कौन कहता है? अजातशत्रु कहता है। चलिए अजातशत्रु का मानना है, आप मत कहो इस बात को, आप तो बस मानो। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, आगे क्या है। इसके अलावा भी दोस्तों महाबोधि जातक जो ग्रंथ है उसमें तत्कालीन पांच प्रमुख दार्शनिक संप्रदायों का उल्लेख मिलता है। जैसे ये छह उल्लेख हमें मिले हैं, वैसे ही दोस्तों महाबोधि जातक जो है उसमें भी ऐसे पांच दर्शनों की जानकारी मिल जाती है। हालांकि ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चलो हम इनकी भी बात कर ही लेते हैं। जब हमने उन छह की बात कर ली तो हम इन पांच की भी बात कर लेते हैं। इनमें क्या है? अहेतुवाद, ये दर्शन है। अहेतुवाद क्या है? यह मत सांसारिक वस्तुओं की उत्पत्ति का कोई भी कारण हेतु स्वीकार नहीं करता, कि कोई कारण नहीं है, एक प्रकार से वही हो गया फिर नियति या फिर जो भी है। पुब्बे पुब्बेकतवाद, मनुष्य के वर्तमान जीवन के सुख दुख उसके पूर्व जन्म के कर्मों का परिणाम है, ये ऐसा मानते हैं। एक और दर्शन उच्छेदवाद, उच्छेवाद, किसी भी वस्तु की स्थायी सत्ता नहीं होती है, मृत्यु के बाद सब कुछ नष्ट हो जाता है। इस ईश्वर कारणवाद, ईश्वर सृष्टि का कर्ता धर्ता तथा सहर्ता, यानी सब कुछ के पीछे कारण जो ईश्वर है। खत विश्वाद, स्वार्थ सिद्धि ही मनुष्य का चरम लक्ष्य है, ठीक है। ये एक सामान्य है, आप इसको याद नहीं करो तो दोस्तों चल जाएगा, इतना नहीं आता है ना।
फिर भी दोस्तों मैंने बता दिया कि इनके समकालीन छह संप्रदाय और थे और पांच ये महाबोधि जातक के अनुसार पांच अलग अलग दर्शनों का भी उन्होंने उल्लेख किया, तो वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब दोस्तों आपकी सुविधा के लिए मैं ये यहाँ ले आया हूँ संप्रदाय और संस्थापक, ठीक है। हमने बौद्ध धर्म पढ़ा, गौतम बुद्ध है दोस्तों, इसका सब जानते हैं। आजीवक दोस्तों भाग्यवादी नित्यवादी यही लिख दिया है सब कुछ, है ना। मखलीपुत गोशाल, इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे, अलग से हमारा टॉपिक है, बाकायदा दिया हुआ है दोस्तों, आप सिलेबस देखते रहो। मैं यही आपसे गुजारिश करूंगा कि सिलेबस को अपने पास रखो ताकि आपको पता चल सके कि सर जो है टॉपिक वाइज चल रहे हैं, नहीं तो कोई भी फिर कुछ भी पढ़ा के चला जाएगा, फिर आपको कुछ पता नहीं चलेगा। मैं नहीं चाहता इतिहास academy का कोई भी बच्चा बिना सिलेबस के दोस्तों बैठे, सिलेबस पर टिक करते जाओ, हाँ ये टॉपिक हमारा हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल। मखलीपुत गोशाल, उच्छेदवादी, भौतिकवादी, ठीक है, यदृच्छवादी बोल दो, एक ही बात है। अजीत केश कमलिन, घोर अक्रियावादी, अकर्मवादी, पूरन कश्यप, नित्यवादी, घोर अकृतवादी, पुकुद कच्चायन। आगे देखो संदेहवादी, ठीक है, संजय वेलुपुट्टू जिसको अजातशत्रु बोलते हैं, सबसे मूर्ख व्यक्ति है, है ना। जैन धर्म महावीर स्वामी, निगंठनाथ पुत बोल दो, एक ही बात है, वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं जैन धर्म के, ठीक है, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं, ठीक है दोस्तों, बिकॉज जैन धर्म के अंदर तीर्थंकर परंपरा थी जिसके अंदर हम आदि पुरुष माने तो ऋषभ देव थे ही, लेकिन दोस्तों वास्तविक संस्थापक जो हम माने वो कौन थे, वो महावीर स्वामी ही थे। चलिए दोस्तों, तो कुल मिलाकर जो है ये आज का टॉपिक था, शॉर्ट एंड स्वीट जैसा भी है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। मैंने दोस्तों समझाने का प्रयास किया है, अगर आप इस लेक्चर को एक बार देखते हो ढंग से ईमानदारी से तो आपको इसमें ऐसा कुछ भी नहीं लगेगा जो समझ में नहीं आया, ठीक है। और फिर भी समझ में नहीं आता तो एक बार और देख लो, ठीक है। ये चौबीस स्लाइडों को समझाने में मैंने एक घंटा लगाया दोस्तों, उसका मेरा यही मानना है कि इस एक घंटे का जो है दोस्तों आपको पूरा पूरा क्या मिले, पूरे पूरे एक एक मिनट की वसूली मिले, एक एक मिनट का आपको फायदा मिले, है ना। <clears throat> चलिए, तो लगभग दोस्तों पचास मिनट से भी शायद ऊपर का लेक्चर हो चुका है, और उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीजें पता चल गई कि आखिरकार धार्मिक आंदोलन के उदय के पीछे कारण क्या निहित थे। और केवल ये दो धर्म ही नहीं, और भी बहुत सारे धर्मों का उदय हुआ, लेकिन उस वो है जो है इतने ज्यादा नहीं चल पाए, बौद्ध धर्म जैन धर्म ज्यादा चले, ठीक है। और जैन धर्म वर्तमान में भी अपने अस्तित्व को बनाए हुए रखा हुआ है, बौद्ध धर्म भी है लेकिन जैन धर्म की तुलना में इतना नहीं, ठीक है, ये बात आप मानकर चलो। चलिए दोस्तों, तो कुल मिलाकर जो है आज का लेक्चर यही होता है। अब कल है, कल वाली जो या फिर जो भी नेक्स्ट क्लास होगी दोस्तों उसके अंदर हम जैन धर्म शुरू करेंगे, है ना। टॉपिक वाइज पहले जैन है, जैन धर्म शुरू करेंगे, बौद्ध धर्म करेंगे, फिर आजीविक संप्रदायों की बात करेंगे। इसी के साथ जो दोस्तों फिर हमारी यूनिट फर्स्ट है ये कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।